हेलो गाइस, मेरा नाम है मोहित और आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं poppy playtime chapter two के एक मिस्टीरियस कैरेक्टर के बारे में जिसका नाम है प्रोटोटाइप या उसे experiment one zero zero six भी कहते हैं। तो ये प्रोटोटाइप कैरेक्टर है क्या, ये क्या चीज है, इसका पर्पस और इंटेंशन क्या है, ये क्या करना चाहता है? अगर इन सवालों के जवाब चाहिए तो पहले तो अपनी सीटों पर बैठ जाओ आराम से, पॉपकॉर्न ले लो या पॉपकॉर्न नहीं है तो मजे से शरबत बनाओ, पीछे बैठ के चुस्कियां लेते लेते इस वीडियो को देखो। तो मैं एक अपनी थ्योरी तुम्हारे साथ शेयर करना चाहता हूँ जिनसे इन सवालों का जवाब मिल जाएगा और हम जानने वाले हैं ये पॉपी और ये experiment one zero zero six ये आपस में कैसे कनेक्टेड है। तो चलिए हम पहले डिस्कस कर लेते हैं ये प्रोटोटाइप या experiment one zero zero six है क्या। तो हम जो गेम में इस प्रोटोटाइप की अपीयरेंस दिखती है, इसका experiment one zero zero six से कनेक्शन हम तब बना पाते हैं जब हमें लास्ट में गेम खत्म होने पे एक टेलीविजन मिलती है और वहाँ पे हम अपनी दो बाकी की ऑडियो लॉग्स को लगा के देख सकते हैं कि उसमें क्या है।
Log code zero eight five zero two. In relation, Experiment one zero zero six, the prototype.
और वहाँ पे हमें जानने को मिलता है कि ये experiment one zero zero six है और जो हमें मॉमी के मरने पे हाथ दिखाता वो हाथ किसी और का नहीं, experiment one zero zero six और प्रोटोटाइप का था। ये दोनों एक ही इंसान के नाम है, I mean एक ही मॉडल या एक ही एक्सपेरिमेंट के नाम है, तो कंफ्यूज मत होना। जब हम इसके पंजे को देखते हैं पहली बार गेम में तो हमें लगता है पूरा मैकेनिकल का है, पूरा लोहे का या किसी भी मटेरियल का बना हुआ है। लेकिन जब हम इसे ध्यान से देखते हैं दोबारा तब हमें पता चलता है इसके अंदर ह्यूमन की बोन लगी हुई है। और जैसा इसका नाम है प्रोटोटाइप, तो हमें यहाँ पे ये पता चलता है जो ये टॉयज को ह्यूमन में बना रहे थे और इंसान की बॉडी का स्ट्रक्चर दे रहे थे, तो ये पहला टॉय था जिसे इंसान के बॉडी के स्ट्रक्चर का यूज करके बना रहे थे। और अब हमें बाकी चीजें जो इसके बारे में जानने को मिली थी साइंटिस्ट के रिसर्च लॉग से, वो ये कुछ इस तरीके से है। जो ये प्रोटोटाइप है या experiment one zero zero six है, वो बहुत ज्यादा वायलेंस करता है, वो बहुत ज्यादा स्मार्ट और क्लेवर है और वो पहले कई बार लेबोरेटरी से भाग निकला है और उसे जो भी दिखता था वो उसे मार देता था। ये इवेंट्स जो भी उस फैक्ट्री के अंदर हुए थे ये किसी को मालूम नहीं पड़ते।
We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of.
यहाँ पर कंपनी का एक्स एम्प्लॉय आता है और उसे वी एच एस टेप मिलती है, तभी उसे पता चलता है कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ें चल रही है। तब जाके उसे ये सारी लॉग मिलती है जिससे पता चलता है प्रोटोटाइप के बारे में और जो भी इस कंपनी के अंदर गड़बड़े हो रही है उसके बारे में। चलो अब जानते हैं कि जो टॉय बनाने वाली कंपनी थी उसके टॉय इतने खूंखार कैसे हो गए, उनके अंदर अपनी जान कैसे आई और वो इंसान के खून के प्यासे इतने क्यों हैं। तो इस सब की शुरुआत होती है एलियट लुडविग से। तो जो ये एलियट है वही है जिसने कंपनी की शुरुआत करी, ये वही जीनियस है जिन्होंने ऐसे टॉय बनाए जो बात कर सकते थे बाकियों से। पहला इनका टॉय जो सक्सेसफुल निकला वो था पॉपी, जिस टॉय की वजह से इनकी कंपनी का भविष्य बदल गया।
Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig, divorced but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe. Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise. In the nineteen sixties, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest. But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co. Toy Factory.
हमें पता चलता है जो एलियट भाई साहब थे उनकी फैमिली में किसी की डेथ हो जाती है। हमें ये पता नहीं चलता वो कौन फैमिली मेंबर था, लेकिन पर्सनली मुझे लगता है वो उनकी बेटी थी। ये सब होने के बाद उनका दिल ही टूट गया, लेकिन वो वापस अपने काम पे आ गए। लेकिन अब की बार उनके गोल अलग थे। वो टॉय नहीं बनाना चाहते थे, वो साधारण टॉय नहीं बनाना चाहते थे, वो कुछ अतरंगी टॉयज बनाना चाहते थे। वो ऐसे टॉय बनाना चाहते थे जिसके अंदर वो अपनी बेटी की आत्मा को ला सके। तो इसके लिए उन्होंने साइंटिस्ट की पहले रिसर्च टीम तैयार करी मरे हुए लोगों की आत्माओं को गुड़िया में लाने के मिशन में। तो ये करने के लिए उन्होंने एक जेल बनाया था अपने उन्हीं साइंटिस्टों के साथ, और वो उसे पॉपी फ्लावर की रीजनरेशन वाली एबिलिटीज के साथ इस्तेमाल करने वाले थे, जिससे कि वो मरे हुए डेड सब्जेक्ट्स को वापस जिंदा कर सके। तो उन्होंने स्टार्टिंग में रेड पे एक्सपेरिमेंट किया। तो उन्होंने पहले जो रेड था उन्हें कुछ ऐसा मिस्टीरियस चीज खिलाई जिससे वो मर गए, और फिर उस डेड रेड को उस जेल और पॉपी मिक्सचर के एक लिक्विड में उसे डाला। एक हफ्ते तक उसे ऐसे ही रखा गया, रेस्ट करने दिया। फिर उस जो लिक्विड था उसमें शॉक दिए गए जिससे कि वो रेड वापस नॉर्मल हो जाए। लेकिन बदकिस्मती से जो रेड पे एक्सपेरिमेंट हुआ था उसका कोई कंक्लूजन नहीं निकला, उनमें कुछ ऐसे चेंजेस आए नहीं। हमें ये एलियट की डेस्क पे एक नोट मिलता है जिसे पढ़ के हमें पता चलता है जो ये साइंटिस्टों की या एलियट भाई साहब की एनालिसिस है, वहाँ पे लिखा हुआ है कि रेड पे तो काम नहीं किया, लेकिन इसे काम करने के लिए एक ह्यूमन बॉडी टाइप का स्ट्रक्चर चाहिए, कोई बड़ा सब्जेक्ट चाहिए जिस पे वो एक्सपेरिमेंट कर सके। तो जो एलियट भाई साहब की डॉटर की डेथ हुई थी, तो मुझे ऐसा लगता है उन्होंने एक कंकाल बचा के रखा होगा या कोई भी ऐसा पार्ट रखा होगा जिसे उन्होंने टॉय में डाला और उसे जिंदा किया। और यहाँ पे हमें पॉपी देखने को मिलती है। हो सकता है कि पॉपी के अंदर उन्होंने अपनी बेटी की लाइफ डाली हो। बस ये एक फर्क था कि पॉपी एक डॉल थी, वो एक बड़ा स्ट्रक्चर नहीं था। जैसे हगी बगी बड़ी है वैसी पॉपी बड़ी नहीं थी, वो ह्यूमन लाइक भी नहीं थी। तो वो और रिसर्च कर रहे थे जिससे कि वो पॉपी को नॉर्मल बना सके या अपनी बेटी की लाइफ, अपनी बेटी की सोल को किसी बड़े से स्ट्रक्चर में डाल सके। लेकिन जो आगे के एक्सपेरिमेंट किए गए थे वो ऐसे सफल नहीं रहे। जो एक्सपेरिमेंट है उनमें बहुत ज्यादा गुस्सा था, वो अपने एंगर को कंट्रोल नहीं कर पाते थे, वो बहुत खतरनाक थे और उन्हें अपना ह्यूमन बिहेवियर बिल्कुल भी याद नहीं था। वो ह्यूमन की तरह सोचते भी नहीं थे, वो बस खून के प्यासे थे। इसलिए एलियट नहीं चाहते थे जो पॉपी है उसकी भी डार्क साइड बाहर निकले, जैसे इन टॉयज की बाद में बाहर निकली थी। इस हगी बगी स्टार्टिंग में हमें मार नहीं आता, लेकिन बाद में मारता है, वैसे mommy long legs करती है। इसलिए लडविग नहीं चाहते थे कि उसकी उनकी बेटी पॉपी एक इविल डॉल बने, इसलिए उन्होंने उसे हाइबरनेशन में डाल दिया, जिससे कि जब रिसर्च बिल्कुल सही काम करने लगेगी, तब जब टॉयज बिल्कुल सही और मेंटल स्टेट जब उन टॉयज की सही होने लगेगी, तब वो पॉपी की लाइफ को, पॉपी की आत्मा को ऐसे किसी नए टॉय में डालें जो वायलेंट बिल्कुल ना हो। तो जब तक एक्सपेरिमेंट पूरी तरीके से सक्सेसफुल नहीं हो रहे थे, तब तक उन्होंने अपनी बेटी को या पॉपी प्ले टाइम डॉल को हाइबरनेशन में डाल दिया, जिससे उनकी पॉपी है उसकी मेंटल स्टेट और टॉयज की तरह बिल्कुल इविल ना हो जाए। तो अपनी बेटी को एक बड़ा बॉडी देना चाह रहे थे, इसके लिए वो रिसर्च में लग गए। उन्होंने एक सेपरेट टीम बनाई, सेपरेट प्लेस बनाया जहाँ पे वो अच्छे से रिसर्च कर सकें। और उनकी पहली रिसर्च थी, पहला एक्सपेरिमेंट था, वो था एक्सपेरिमेंट वन जीरो जीरो सिक्स या फिर कहें प्रोटोटाइप। तो एलियट भैया का गोल बिल्कुल सिंपल था, वो चाहते थे जो ह्यूमन का स्केलेटन का स्ट्रक्चर है वो एक एक बॉडी के अंदर डाल दें, मैकेनिकल बॉडी के अंदर या एक एक ह्यूमन साइज की बॉडी के अंदर उनका बोन का स्ट्रक्चर डाल दें और उसमें लाइफ ला सके, जिससे कि उनकी बेटी है वो बिल्कुल ह्यूमन बन जाए, I mean human की क्लोज बन जाए, ना कि सिर्फ और सिर्फ टॉय बन के रहे। जो एलियट थे वो नहीं चाहते थे कि उनकी बेटी को बेटी हमेशा उस केस के अंदर बंद रहे, इसलिए वो रिसर्च कर रहे थे, लेकिन वो कभी इस रिसर्च के रिजल्ट ही नहीं देख पाए क्योंकि उनकी अनफॉर्चुनेटली डेथ हो गई।
How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss? It all began in the fateful year of nineteen
लेकिन उनके मरने के बाद जो उनकी कंपनी थी और जो उनके साइंटिस्ट थे या उनकी टीम बनाई थी, उन्होंने वो रिसर्च को कंटिन्यू रखा, लेकिन जैसे वो चाहते थे वैसे उस रिसर्च को कंटिन्यू नहीं किया गया। वो बड़े ही काइंड इंसान थे, वो बहुत दयालु थे, वो किसी का बुरा नहीं चाहते थे, वो कभी भी इस एक्सपेरिमेंट को किसी की जान लेके नहीं करना चाहते थे, लाइक वो किसी ह्यूमन पे ही एक्सपेरिमेंट नहीं करना चाहते थे। उनके मरने के बाद उस टीम ने जो एक्सपेरिमेंट थे उन्होंने वो इंसानों की बॉडीज पे करना चालू किया, क्योंकि रेड की बॉडी, रेड की डेड बॉडी पे वो एक्सपेरिमेंट का कोई असर नहीं हो रहा था, तो उन्होंने वो इंसान की स्केलेटन या इंसान की डेड बॉडीज को इस्तेमाल करना चालू किया, जिससे कि वो ऐसे जीवित टॉयज को एक अच्छी कीमत पर बेच सके। तुम लोगों को तो पता होगा जो ये प्ले टाइम कंपनी है ये अपने बोलने वाले जीने वाले टॉयज की वजह से जानी जाती है। तो साइंटिस्ट चाहते थे कि जो उनकी इविल टेंडेंसी है उनके टॉयज में, जो उनके एक्सपेरिमेंट में जो खतरनाक टेंडेंसी आ रही है, मेंटल साइकोपाथ टाइप की सोच या बिहेवियर, वो उसे खत्म करना चाहते थे, जिससे कि वो टॉयज उनकी खतरनाक ना हो और उनकी वो महंगे प्राइस में बेचे। उन्हें उन टॉयज की ऐसी टेंडेंसीज, ऐसी इविल टेंडेंसीज को खत्म करने के लिए और रिसर्च करने की जरूरत थी, इसलिए उन्होंने एक अंडरग्राउंड में एक रिसर्च टीम बनाई, रिसर्च का एक बहुत बड़ी लेबोरेटरी बनाई जिसमें वो रिसर्च किया करते थे। जो एलिट थे उन्होंने मरने से पहले इस रिसर्च में पार्टिसिपेट किया, वो उस रिसर्च का पार्ट हुए, जिससे कि उनकी जो डेड बॉडी है उनकी सोल को वो एक नए एक्सपेरिमेंट में यूज कर सके, क्योंकि वो किसी को मार के उसका इस्तेमाल नहीं करना चाहते थे। तो उन्होंने अपनी बॉडी को इस्तेमाल किया उनकी लास्ट रिसर्च के लिए, जिससे कि अगर वो काम करती है तो पॉपी को भी वैसे ही एक ह्यूमन टाइप की बॉडी में रिस्टोर किया जा सके, उसकी आत्मा को डाला जा सके। तो इस थ्योरी के अकॉर्डिंग तो जो ये प्रोटोटाइप है और ये एक्सपेरिमेंट वन जीरो जीरो सिक्स है, ये एलियट ही है और जो उनके हाथ में ये हड्डी दिख रही है, बोन दिख रही है, ये किसी और की नहीं, ये हमारे एलियट भैया की ही है। उनके मरने के बाद जो उन पे एक्सपेरिमेंट किया था वो करप्ट मैनेजमेंट ने किया था और जो साइंटिस्ट थे उन्हें परवाह नहीं थी कि वो क्या बना रहे हैं। इसी वजह से जो टॉयज थे, जो हमारे लडविक भैया थे, उनके अंदर इतनी डेडली टेंडेंसीज का जन्म तभी हुआ क्योंकि वो रिसर्च टीम या, या जो एक्सपेरिमेंट चल रहा था उस पर एक्सपेरिमेंट जो साइंटिस्ट थे उन्होंने उन सिक्योरिटी मेजर्स पर ध्यान ही नहीं दिया। इसीलिए ये जो ये प्रोटोटाइप है बड़ा ही एंग्री टाइप का है, बड़ा ही किलर टाइप की उसकी मेंटेलिटी है और वायलेंट उसे बहुत पसंद है। तो हम जो प्रोटोटाइप को देखते हैं तो हमें पता चलता है ये प्रोटोटाइप पूरी तरीके से नहीं बना और ये उन डेडली जो मरे हुए टॉयज हैं उनका इस्तेमाल कर रहा है अपने आप को पूरा बनाने के लिए। तो बाद में साइंटिस्टों को रियलाइज हुआ जो वो टॉयज बना रहे हैं उनके अंदर बड़े ही डार्क टाइप की मेंटेलिटी है, जो बड़े ही वायलेंस है और उसे उन्हें कम करना पड़ेगा वरना ये उनके लिए बहुत बड़ा खतरा बनेंगे। इसलिए उन्होंने ऑर्फनेज के बच्चों को अडॉप्ट करने का इनिशिएटिव चलाया, जिससे कि उन्हें एक्सपेरिमेंट के लिए बहुत सारे लोग बच्चे मिल सके और वो बच्चे और दिल के साफ हैं तो उनकी जो डार्कनेस है, दिमाग के अंदर जो बुराइयां एक्सपेरिमेंट के बाद जो बन के निकलती हैं, उसे वो कंट्रोल कर सके और हो सके तो उन्हें खत्म कर सके। तो ये एक्सपेरिमेंट बहुत लंबे समय तक चला। जो एलियट एक्सपेरिमेंट कर रहा था रेड पे, उसका नंबर था एट फोर्टीन और जो प्रोटोटाइप का नंबर था वो था वन जीरो जीरो सिक्स और जो हगी का एक्सपेरिमेंट नंबर था वो था वन वन सेवन जीरो, यानी कि वन वन सेवन जीरो तक तो एक्सपेरिमेंट चले हैं और उसके बाद तक चले हैं। मेरे अकॉर्डिंग जो किसी मिसी है वो एक सही बन के निकली है, एक बढ़िया एक्सपेरिमेंट है। तो तब तक ये एक्सपेरिमेंट चलते रहे हैं सालों साल तक।
The prototype seems to possess an unprecedented level of intelligence beyond that of all other test subjects, as well as an alarming willingness to commit violence. Further suppression treatments will need to be enacted to ensure that no other experiments develop these qualities. Experiment one one seven zero, Huggy Wuggy, remains the optimal outcome due to his sufficient intelligence paired with maximum obedience. End of log.
जैसे जैसे वो एक्सपेरिमेंट करते रहे, साइंटिस्ट अपनी गलतियों से सीखते रहे और उन्होंने जो वो टॉयज थे उनकी जो डेंजर लेवल और एविलनेस है उसे धीरे धीरे कम किया, एक लिमिट तक कम किया। और जो ऑर्फनेज के बच्चे थे उन्हें वो इस्तेमाल कर रहे थे जो लिविंग टॉयज थे जैसे mommy long legs, उनके गुस्से और उनकी इविल साइड को कम करने के लिए वो बच्चों का इस्तेमाल कर रहे थे, जिससे बच्चे उनके साथ खेलें और उनका सारा ध्यान उसी में रहे और उन्हें बहुत खतरनाक वाले ख्याल ना आए। बाद में जो एक्सपेरिमेंट हो रहा था वो बच्चों पर भी करना उन्होंने चालू कर दिया। जो बच्चों पर एक्सपेरिमेंट कर रहे थे तो उसके लिए उन्होंने एक प्रोसेस बनाई थी, वो इस तरह थी। तो वो बच्चों को ये जो रिसर्च चल रही थी, जो गेम खिलाते थे, वो खिलाने से पहले उन बच्चों को एक टॉय असाइन करते थे, जिससे कि वो टॉय के साथ उनका डर और उनकी जो मेहनत है वो करते वक्त उन टॉय से उनका लगाव हो जाए। जितना ज्यादा एक बच्चा उन टॉय से कनेक्टेड होगा, बॉन्ड उनका गहरा होगा, उतने ही ज्यादा चांसेस है कि अगर उस बच्चे को हम रिसरेक्ट करेंगे, उसका दोबारा जन्म करेंगे, पुनर्जन्म करेंगे, तो उस टॉय के अंदर वो काम कर जाएगा। और वो वैसे भी बहुत परफेक्ट कैंडिडेट थे, क्योंकि वो बच्चे थे, उनका दिल बहुत साफ था, उनमें बुराइयां नहीं थी। जैसे वो बड़े एक्सपेरिमेंट किए जा रहे थे mommy long legs वगैरह, वो बड़े लोगों पे किया था, उनकी डार्क साइड थी, लेकिन बच्चे बिल्कुल प्योर थे। इन्हें इनका ब्रेन वॉश करना आसान था और ये ये इनकी बुराइयों को खत्म करना बहुत ही ज्यादा आसान था in comparison to big people. अगर तुम्हें इससे इसी चीज को डिटेल में जानना है तो मेरी पुराने वीडियोस को देखो। मैंने एक वीडियो डाली है जिसका नाम है Poppy Playtime chapter two explanation, उसे जाके जरूर देखो। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, लेकिन इस वीडियो को खत्म होने के बाद उसे देखना। तो ये साइंटिस्ट बुरा कर रहे थे तो उन्हें सजा मिलनी थी। तो जो हमारे लडविक भैया थे, एलिट लडविक, वो प्रोटोटाइप बने हुए थे। तो फाइनली जो ट्रैप में बंद थे उससे वो निकल आते हैं और निकलने के बाद इन सारे साइंटिस्टों को मार देते हैं। जो एलिट भैया है वो अपनी बॉडीज को डेड टॉयज वगैरह का इस्तेमाल करके दोबारा बना रहे थे, और जो उनके बड़े टॉयज थे जैसे हगी वगी और mommy long legs, वो उनका इस्तेमाल करके जो हमारा प्लेयर होता है उसे एक स्पेसिफिक जगह पर ले जाना चाह रहे थे, जिससे कि वो बता सकें कि यहाँ पे क्या चल रहा है और उसकी हेल्प ले सकें।
Final log. In relation, Experiment one zero zero six, the prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him.
तो अब वहाँ पे बच्चे नहीं थे, तो हगी वगी जैसे जो थे, जो ये टॉयज थे, बड़े टॉयज, तो उनका जब मन लगा रहता था बच्चों के साथ, तो बच्चे नहीं थे तो उनकी जो इविलनेस थी वो बाहर आने लगी। तो उन्हें जो भी रिसर्चर दिखे या जो भी उन्हें जो भी इंसान दिखता था वो उनके पीछे पड़ जाते थे और वो उन्हें मार डालते। हमें और छोटे टॉयज दिखते हैं मरे हुए, तो इन्हें किसने मारा है? इन्हें उसी भागी वगी या इन कैरेक्टरों ने मारा है, क्योंकि पागल हो गए थे ये, बंद पूरी तरीके से पागल हो चुके थे। जब ये पागल हो रहे थे तभी हमारे लडविक भैया थे एलिट, वो अपनी पूरी बॉडी बनाने के लिए लगे हुए थे। जो वो डेड उनके फ्रेंड थे, फेलोज थे, या जो भी बाकी के टॉयज थे, उनकी डेड बॉडी को इकट्ठा कर रहे थे और अपने में ऐड कर रहे थे, उनके सोलो को अपने साथ इकट्ठा कर रहे थे, उनकी आत्माओं को भी कंट्रोल कर रहे थे। जब भी हमारा गेम खत्म होता है, हम मर जाते हैं, तो हमें एक स्पेसिफिक मैसेज दिखता है। यहाँ पे हमारी थ्योरी बिल्कुल सही है। थ्योरी हमारी ये कहती है कि जब भी हम मर रहे हैं तो हमें वो प्रोटोटाइप अपने जो उन्हें उन, उसने जो टॉयज की सोल इकट्ठी करी है, आत्मा इकट्ठी करी है, वो उन सोलों को हमारे मन में भेजते हैं और बात बुलवाते हैं कि जगो, और वो हमें रिसरेक्ट करते हैं, हमें जिंदा करते हैं, क्योंकि रिसर्च ही पूरी जिंदा करने पर टिकी हुई है। हमारे मरने पे कोटेशन आती है, लेकिन एक स्पेसिफिक कोटेशन है जो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है, वो होती है एक्सपेरिमेंट वन जीरो जीरो सिक्स। ये कहती है कि the prototype has saved us, जो Prototype है उसने हमें बचा लिया। Isn't he wonderful? यहाँ पे देख के ऐसा लगता है कि हम जिंदा होने से पहले हमें मैसेज दिखता है और ये हम मैसेज दिखने के बाद जो सोल होती है वो हमें जिंदा कर देती है, रिसरेक्ट कर देती है। जैसे गेम का स्टार्टिंग होती है poppy playtime chapter two और हम पॉपी से मिलते हैं। पॉपी पॉपी बिल्कुल बच्चों की तरह बात कर रही होती है, बड़ी प्यारी लगती है और ऐसा लगता है कि वो बुरी नहीं है।
I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long. Thank you. I'd like to pay you back.
लेकिन जब हम उसे आज़ाद करते हैं उसके बाद से उसके अंदर बुराइयां आना चालू हो जाती हैं, क्योंकि सारे टॉयज के अंदर यही एक खामियां थी कि उनके अंदर बुराई थी जो किसी बच्चों के प्रेजेंस हो ना होने पे वो बुराइयां बाहर निकल के आने लगती थी। यही रीजन है कि जब पॉप जब ये ये poppy playtime chapter two का एंड होने वाला होता है तो पॉपी बिल्कुल अजीब, स्ट्रेंज और ऐसा बिहेव कर रही होती है जैसे वो बहुत बुरी बन गई है।
Did you kill her? Good. I'll board the train. We need to leave.
जब तक पॉपी अपने सेल से बाहर रहेगी जहाँ पर उसे बंद किया गया था, जब भी वो अपने साथ और टाइम स्पेंड करेगी वो और इविल बन जाएगी। जैसे और टॉयज हैं वैसे ही उसके अंदर इविल मेंटेलिटीज आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। ऐसा हमें देखने को मिलता है जब हम एस्केप करने वाले होते हैं तो पॉपी हमें रोक लेती है और हमें जाने नहीं देती।
Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long. I had so much time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will. What is...
तुम यहाँ पे एक साउंड सुनोगे जब पॉपी डिस्कनेक्ट होती है व्हाट कह के वहाँ पे एक साउंड आती है, वही एक ऐसी ही एक सिमिलर साउंड आती है जब हम एलियट की बायोग्राफी सुन रहे होते हैं तो एलियट की बायोग्राफी का एंड होता है तो वहाँ पे सेम साउंड आती है, वही सेम साउंड यहाँ पे आती है।
What is... What is...
तो जब एलियट को पता चलता है कि पॉपी रिलीज हो गई है तो वो उससे मिलने जाते हैं और यहाँ पे हमें पता चलता है पॉपी और Prototype दोनों मिलते हैं, यानी कि एलियट और जो उनकी डॉटर थी वो दोनों उस मोमेंट पे साथ मिलते हैं और वो अपनी बेटी को देखने के बाद उनकी मेंटल स्टेट सही हो जाएगी। हो सकता है जो उनके एविल थॉट हैं, जो हर एक टॉय के अंदर एक वायलेंस एटीट्यूड आ जाता है, वो चला जाए, क्योंकि उनका उन सारे टॉयज का एटीट्यूड जो वायलेंस एटीट्यूड होता है वो बच्चों के आसपास होते हुए चला जाता है और वो तो फिर भी उनकी बेटी है। हो सकता है कि वो अपना एलियट अपने होश में आ जाए और एलियट अपने दिमाग इस्तेमाल करके हमें इस गेम में हमें ये सिचुएशन, ये सारे एक्सपेरिमेंट, ये जो भी चल रहा है इसे सही करने में मदद करें उस टाइम से पहले जब तक कि हमारी जो पॉपी है उसकी मेंटल स्टेट बिगड़ने लगे। इस थ्योरी के सही होने के चांसेस मुझे नहीं पता कितने हैं, लेकिन हमें इन चीजों के बारे में, इन सवालों के बारे में कि असलियत में क्या हुआ, इनका जवाब तभी मिलेगा जब Poppy Playtime chapter three आएगा। तुम लोग कमेंट सेक्शन में मुझे अपनी ओपिनियन बता सकते हो, अपने व्यूज बता सकते हो कि स्टोरी में क्या टर्निंग पॉइंट आने वाला है। तो हम आपसे मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हो तो नीचे कमेंट करो। अगर तुम कमेंट करोगे तो ऐसी वीडियो मैं और बनाऊंगा, वरना तो मैं नहीं बनाऊंगा। तो टिल then bye bye.